Hello everyone, welcome back to my channel PRASITU recipes and vlogs. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम थर्टी किचन टिप्स के बारे में बात करेंगे जो आपके खाने के स्वाद को भी बढ़ाएँगे और आपका समय भी बचाएँगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे। नंबर एक, ग्रेवी को अगर गाढ़ा करना है तो इसमें सत्तू मिला दें, आपकी जो ग्रेवी है वो गाढ़ी हो जाएगी। नंबर दो, पकौड़े बनाते वक्त घोल में यदि चावल का आटा और थोड़ा सा गरम तेल मिला दे तो पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगे। नंबर तीन, अगर आप कुकीज़ बना रही हैं तो कुकीज़ का आटा रात भर फ्रीज़ में रख दें, सुबह निकाल दें और 10 मिनट बाद कुकीज़ बना लें। कुकीज़ बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगी। नंबर चार, टमाटर का सूप बनाते समय उसमें एक हरी मिर्च, एक लहसुन की कली, थोड़ी सी अदरक डालकर उबालें, टमाटर सूप टेस्टी बनेगा। नंबर पाँच, अगर आप फ्रिज में आटा रखते हैं तो उसके ऊपर घी लगाकर रखें, इससे आटा ताज़ा रहेगा। नंबर छः, दही जमाते वक्त इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें, इससे रायता बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नंबर सात, जब हम पनीर को फ्राई करते हैं तो पनीर टाइट हो जाता है, तो आज हम आपको एक टिप्स बताएंगे। जब भी आप पनीर को फ्राई कर रही हो तो पनीर को हल्का सा ब्राउन होते ही कढ़ाई से निकालकर जल्दी से ठंडे पानी में पाँच से दस मिनट के लिए डाल दें, इससे पनीर टाइट नहीं होगा। और जब भी आप सब्जी बनाएं पनीर को सब्जी में डाल दें, पनीर बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। नंबर आठ, जब भी आप हरे प्याज की कढ़ी बनाएं तो हरे प्याज कढ़ी के बन जाने के बाद ही डालें, इससे कढ़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और जो हरा प्याज है उसका जो हल्के रंग का क्रंचीपन है वो भी मुंह में आएगा और बहुत टेस्टी लगेगा। नंबर नौ, मठरी का आटा लगाते वक्त ये ध्यान रखें कि मठरी का आटा नरम मुलायम ना हो, वरना मठरी खस्ता नहीं बनेगी। नंबर दस, जब भी आप रसगुल्ले बनाएं तब चाशनी में रसगुल्ले फूलने लगे तब बीच-बीच में एक से दो बड़े चम्मच पानी डालते रहें, इससे चाशनी गाढ़ी नहीं होगी और रसगुल्ले भी स्पंजी बनेंगे। नंबर ग्यारह, मुरब्बा बनाते समय चाशनी में एक या दो चम्मच नींबू का रस डालने से मुरब्बा स्वादिष्ट बनता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। नंबर बारह, अगर आप सूखी सब्जी बना रहे हैं और उसमें नमक ज़्यादा पड़ गया है तो उसमें थोड़ा सा भुना हुआ बेसन डाल दे, इससे सब्जी में नमक कम हो जाएगा। नंबर तेरह, अगर आप एक ही दाल खा खा के बोर हो गए हैं तो दाल बनाते वक्त जब दाल बन जाए उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दे, इससे दाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही जो दाल है वो टेस्टी बनेगी। नंबर चौदह, जब भी आप मीठी मठरी बनाएं तो उसमें तिल ज़रूर डालने चाहिए, इससे मठरी देखने में तो अच्छी लगती ही है, इससे उसका स्वाद भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। नंबर पंद्रह, कोई भी सब्जी उबाले तो उसमें नमक ज़रूर डालना चाहिए, इससे सब्जी जल्दी से गल जाती है। नंबर सोलह, अगर आप तंदूरी रोटी बना रहे हैं तो आटे में दही और गुनगुना पानी डालें, इससे तंदूरी रोटी नरम मुलायम बनेगी। नंबर सत्रह, यदि हम पनीर की ग्रेवी बनाते वक्त उसमें शिमला मिर्च पीस कर डाल देंगे तो ग्रेवी बहुत टेस्टी बनेगी और ग्रेवी जो हमारी है वो थिक भी बनेगी। नंबर अट्ठारह, अगर आप कच्ची सब्जियों को ज़्यादा दिन तक ताज़ा रखना चाहते हैं तो पानी में नींबू का रस डालकर सब्जियों को धो लें, इससे काफ़ी टाइम तक सब्जियां ताज़ा रहेंगी। नंबर उन्नीस, यदि आपको नींबू का रस ज़्यादा निकालना है तो आप सबसे पहले नींबू को अपने दोनों हाथों से मसलें, फिर उनको काटें और इसमें नींबू का रस, इससे नींबू का रस अधिक निकलता है। नंबर बीस, रसोई में एग्जॉस्ट फैन लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि जो प्रदूषित हवा है वो दूर हो जाती है। नंबर इक्कीस, जले हुए बर्तन में पानी और नमक डालकर चार मिनट तक उबालें, फिर बर्तन धोने के स्क्रबर से साफ़ कर लें, बर्तन आपका बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। नंबर बाईस, गोभी के फ्लावर के डंठल अलग-अलग करके उसे टुकड़े कर दीजिए और एयर टाइट डिब्बे में भर दीजिए, इससे गोभी कभी भी ख़राब नहीं होगी और लंबे समय तक चलेगी। नंबर तेईस, उबले आलू का पानी रेशम के कपड़े साफ़ करने के काम आता है। नंबर चौबीस, जब भी आप बाज़ार से कसूरी मेथी लाएं तो सबसे पहले उसको थोड़ा सा गैस पर रोस्ट कर लें और उसको हाथों से या मिक्सर में बारीक कर लें।
एक एयर टाइट डिब्बे में भर के रख ले। जब भी आप सब्जी में डालेंगे तो अलग से रोस्ट या बारीक नहीं करना पड़ेगा और इसमें सीलन भी नहीं आएगी और जो कसूरी मेथी है उसका टेस्ट भी और अच्छा आएगा। नंबर पच्चीस, अक्सर आँच से उतारने के बाद भी बर्तन गर्म होने की वजह से हमारा खाना पकता रहता है, इसलिए चावल को ज़्यादा पकने से बचने के लिए उसे पूरी तरह पकने से पहले ही, कुछ देर पहले ही उसे आँच से उतार लें। नंबर छब्बीस, सब्जियों का जितना हो सके पतला छिलका निकालना चाहिए, इससे जो सब्जियों के न्यूट्रिएंट्स है वो नष्ट नहीं होते हैं। नंबर सत्ताईस, खीर हमेशा भारी बर्तन में बनाना चाहिए जिससे दूध जलेगा नहीं। नंबर अट्ठाईस, पूरी बनाते वक्त तेल और थोड़ा सा नमक डाल दें, इससे पूरी ज़्यादा तेल नहीं सोखेगी। नंबर उनतीस, हरी मिर्च को काटते वक्त थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लें, इससे हाथों में जलन नहीं होगी। नंबर तीस, चटनी बनाते वक्त उसमें दो चम्मच नमकीन सेव मिला दे, इससे चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और काली भी नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। मिलेंगे अपने दूसरी वीडियो में लिए, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.